आप सभी को नमस्कार। यह शुद्ध MySQL PHP टिटोरियल है। मैं आपको जुड़ने, डेटा पुनहा प्राप्त करने, एरर संभालने और डेटा सुधाने के बेसिक्स बताऊंगा। अता यह कुछ SQL कोड और कुछ SQL कोरी को समाविष्ट करेगा। अच्छा, चलिए शुरू करते हैं। यहां मैं MySQL की डिरेक्ट्री संग्रशना दर्शाने जा रहा हूँ। और हम यहां कुछ files बनाएंगे। मैं पहली file बनाऊंगा और उसको connect.php बोलूँगा। मैं यहां आऊंगा MySQL नामाग फोल्डर पर क्लिक करता हूँ और उसको connect.php के रूप में save करता हूँ। अब यहां हम एक अलग file बनाएंगे और सभी पेजों के साथ submit करेंगे जिने हम इस्तिमाल करेंगे। यह आपके database से जुनने के लिए काफी सरल हैं। क्या करेंगे कि अपना include function type करेंगे और इस file को दर्शाएंगे। मैं एक और file बनाऊँगा जो कि मेरी प्रमुख MySQL file है। एक code के साथ जिसे मैं आप सब को दिखाऊँगा। ठीक है तो मुझे मेरा mysql.php खुला मिला। यह PHP codes हैं और हमें PHP tags की आविशकता है। और वही सब कुछ PHP से जुड़ जाएगा। मैं इस include function को एक मिनट में समझाओगा। सरव प्रथम, मैं आपको बताऊँगा कि database से कैसे जुड़ें। यदि आपको पता नहीं कि आपने इसे अपने web server में कहां रखा है, तो मैं आपको सलाह दूँगा कि PHP my admin नामक एक application को देखें। या एक database interface PHP में लिखा गया program है, या दूसरे शदों में एक script, यहां हम मेरे database के अंदर देखेंगे। बलकि मेरे server में, MySQL server में, यह हमारे table की सूचना, हमारे database की सूचना और मेरे server के बारे में सूचना इत्यादी देता है। हाला कि, हमें इसके बारे में जानने के अवशक्ता नहीं है, या एक program के लिए अच्छी शरुवात है, यदि आप अभी अभी PHP MySQL या Keyword MySQL को सामाने तोर प्रयोग करना शुरू कर रहे हैं। या अपने database के interface को शुरू करने के लिए एक अच्छा तरीका है, बजाए इन कादे को command line की साहे तरसे करने के. command line इस्तेमाल करना पहली बार वालों के लिए मुश्किल हो सकता है। अच्छा, तो हम यहां अपने database देख रहे हैं। मुझे PHP Academy नामक एक मिला है, और मुझे PHP Login नामक एक मिला है, जिसको मैंने दूसरे tutorial में बताया है, जो मैंने बनाया है। अन्य केवल standard हैं। यह केवल data को रखने के लिए हैं। उनको delete ना करें। आपको केवल इतना करना है कि नए database बनाने हैं। यह करने के लिए आपके पास यहां एक सामानने box है। हम अभी database बनाने जा रहे हैं। मैं अभी के लिए मेरी PHP Academy database में कारे करूँगा। यह काफी सरल है। अथ यह अभी database बना रहा है। यह सरल है। आप नाम टाइप करिए और create पर क्लिक करिए। मेरी PHP पहले से ही यहां बन चुकी है। अथ मैं इसको इस्तेमाल करूँगा। इस पर क्लिक करिए और आप देख सकते हैं कि अंदर काफी tables हैं। यह यहां पर चिंद से दिखाया जा रहा है। और जब हम PHP My Admin इस्तेमाल करते हैं। यह मेरे guestbook tutorial से guestbook है। अब मैं इस tutorial का warning करने के लिए इस database पर एक नया table बनाऊँगा। और मैं इसे people बोलूँगा। Fields की संख्या काफी महत्वपून है। आप इसको खाली नहीं छोड़ सकते हैं। आपके table में Fields की संख्या पत्येक डेटा के कॉलम को रखने के लिए होती है। उधरन सरूप, आम तोर पर पहला जब आप records के साथ काम करते हैं। आपके पास ID हो सकती है जो की एक संख्यात्मक value है। अतह या एक संख्या है जिसकी पत्येक बार विद्धी होने जा रही है। या आपको अपने records को संकेत करने की अनुमती देगा जो विशिष्ट संख्या से संचे किया जा रहा है। और इसे अकसर primary key निर्धारित करिए। यदि आप database से परिचित नहीं हैं तो आपको primary key जैसी शब्दावली को देखना शुरू करना चाहिए। मैं secondary keys के साथ काम नहीं करूँगा क्योंकि यहां MySQL database के साथ करने के लिए किसी भी तरह से काफी आसान तरीका है। केवल database को सामाने रूप से पढ़िए। यदि आपके पास Microsoft Access या कोई अन्य database प्रोग्राम है। मैं आपको database के सम्मू को सीखने की तरह देता हूँ। अच्छा, तो fields की संख्या इस पर निर्भर करती हैं कि कितना data आप रखना चाहते हैं। और क्या data आप रखना चाहते हैं। आम तोर पर जब मैं fields बनाता हूँ, मैं एक सामाने खारी डॉक्यूमेंट लाऊँगा। और मैं वो fields जो मैं चाहता हूँ, टाइप करना शुरू करूँगा। पहला हमेशा ID होगा। यह एक 100 वृद्धी value है, हर बार मैं एक नया record बनाता हूँ। अता यह पहले record के लिए एक होगा, दो, तीन, चार और उसके बार data फर्मा हिट किया जाएगा। यह बहुत ही लागदायक field है। चूंकि मेरा table people है, मैं लोगों के बारे में कुछ data रखूँगा। अता मैं पहले first name type करूँगा, और फिर मैं last name type करूँगा। और फिर age, और फिर gender, इसको सरल रख्षने के लिए हम इसको अभी के लिए छोड़ सकते हैं। अता हम यहाँ देख सकते हैं कि हमें 5 fields मिली हैं। मैं यहाँ वापस आँगा और 5 type करूँगा, और go click करूँगा। यह बहुत बढ़ियां होगा कि एक minute में यहाँ एक pop-up देखने को मिलेगा। नहीं आपको नहीं मिलेगा क्योंकि हमने अभी तक अपने fields के नाम नहीं बनाए हैं। ठीक है, हमारे पास यहाँ एक मानने हैं। इनके लिए बहुत सारे विकल्प हैं। किन्तु field एक field name है, अताप पहला id होने जा रहा है। टाइप data type है, जिसे आप इस field में रखना चाहते हैं। कुछ भी जो इसमें होगा इस data type में चोड़ना अनिवार रहा है। वारचार, जो की variable characters को दर्शारा है, काफी सामान नहीं हैं। यह काफी लाबदायक हैं और इसको लंबाई की आभिशकता है। हमारे पास यहाँ 25 अक्षरों की लंबाई हो सकती है। आपके पास 200 अक्षरों की लंबाई हो सकती है। यह 100 अक्षरों की लंबाई यह एक अक्षर लंबा। बास्तों में हम केवल data का type और लंबाई संचय कर रहे हैं। यह संचय करने में मरद करता है। उधारन सरूक, आपका first name। चलिए अपना field name लिखते हैं। यहाँ पर first name है और मेरे पर दार 4 है। 500 अक्षर type करने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि हम अनावश्यक मातर में data इस्तिमाल करेंगे। विशिष टूप से first name 25 अक्षरों से अधिक नहीं होगा। भले ही ऐसा है। यह 30 यह 35 अक्षरों से अधिक नहीं होगा। किन्तु अभी के लिए मैं अपना first name 20 यह 25 अक्षरों के रूप में संचय करूगा। मैं यहाँ 20 रखूँगा। हमारी ID एक पून संख्या होगी। क्योंकि यह एक संख्या है। यह स्वार विध्धी होगी। यह एक, दो, तीन, चार होगा। records की मात्रा हम इस्तेमाल कर रहे हैं। और यहां हमारे पास कुछ अन्य विकल्प है। अब यह यहां पर primary key है। हम इसे चुनने जा रहे हैं। और कुछ अधिक में हम देख सकते हैं कि हमें auto underscore increment मिला है। यह एक स्वार विध्धी है। यह इस विशिष्ट function को देता है। जब भी आप कोई नया record दर्ज करते हैं। यह अपने आप ही बढ़ जाता है। अता यहां हमारे पास first name है। हमारे पास last name है। और मैं फिर से इसे तीस निरहारिट करूँगा। और हमारे पास क्या है। हमारे पास age है। और इस पर्ष रूप से एक पूर्ण संख्या है। और हमारे पास gender है। ठीक है। अब यहां age के स्थान पर मैं date of birth लिखूँगा। अता यह जन्तिथी है। मैं इसे date से निरहारिट करूँगा। यहां मैं date data type को ढूणने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं देखूँगा कि यह कैसे कारे करता है। अता date के लिए लंबाई यहां निधारिट करने के आपशक्ता नहीं है। इसके लिए हमारे पास एक मानक प्रारूप है। अता इसके लिए हमें चिंता करने के आपशक्ता नहीं है। अब मैं gender को एक character का वेर चैर निधारिट करूँगा। अब हम पुरुष के लिए M और इस तरह के लिए F रख सकते हैं। ठीक है। यदि हम यहां जाएं। हम देख सकते हैं कि यहां अनेक विकल्ब हैं। आप इसको खुझ से comment कर सकते हैं। आप खुझ से इसमरण कर सकते हैं कि यह field क्या करती है। किन्तु आम तोर पर अपने field name को ठीक से newt करिये। जिससे कि आपको पता हो कि आप क्या data fan चेक कर रहे हैं। ठीक है, यहां मैं save बर क्लिक करूँगा और आप देख सकते हैं कि people यहां प्रकट हो गया है। यह यहां आप से एक query पूछेगा। अब जब मैं पहले command line की बात कर रहा था, यह वह है जो आपको बनाने के लिए type करना पड़ता। हाला कि हमने अपना save करने के लिए एक graphic user interface कर इस्तिमाल किया है। हम यहां नीचे देख सकते हैं, हमारे पास हमारी fields, हमारे types और हमारी collation भी शिश्चता हैं। उधारण के लिए null data है, default value जो की संचय है। उधारण के लिए यदि आपके पास field है, क्या उप्योग करता पंजिक्रत है या आपकी मर्दी का कुछ भी। आप यहां भी default इस्तिमाल कर सकते हैं। उधारण स्वरूप, यदि मैं सब को संचय करना चाहता हूँ, मैं default से पुरुष या default से स्ट्री पंजिक्रत करता हूँ। मैं यहां M या F टाइप कर सकता हूँ। और हमारे पास यहां स्वरृध्धी है, और साथ ही कुछ अन्य डेटा जिनको हमें इस टीटूरल में जानने की आवशकता नहीं है। मुझसे भाग दो में मिलिये। IAT Bombay की तरफ से मैं रवी कुमार अब आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।